Hello everyone, welcome back to my channel Mamma Baby. Hope you all are doing absolutely good. आज की वीडियो में मैं शेयर करूंगी paneer bhurji recipe for one year old kid. Paneer bhurji बहुत ज़्यादा यमी और टेस्टी होती है खाने में। इसके साथ इसके बहुत सारे बेनिफिट्स हैं बच्चों के लिए, स्पेशली जब बच्चे ग्रोइंग स्टेज में हों तो बच्चों को पनीर से बहुत सारे बेनिफिट्स मिलते हैं। तो हमें बच्चों की मील में वन वीक में एटलीस्ट वंस या ट्वाइस पनीर ज़रूर ऐड करना चाहिए, क्योंकि बच्चों के लिए ये बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल रहती है। तो जानते हैं पनीर के क्या फ़ायदे होते हैं। पनीर में हम सब जानते हैं हाई प्रोटीन होता है, इसके अलावा उसमें कैल्शियम होता है जो कि बच्चों के टीथ को स्ट्रॉन्ग रखने में, उनकी बोन्स को स्ट्रॉन्ग रखने में और उनकी बॉडी को स्ट्रॉन्ग बनाने में काफ़ी इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करती है। जितना प्रोटीन बच्चों को शायद मिल्क से या फिर वेजिटेबल से मिलता है, उससे टू टाइम ज़्यादा प्रोटीन बच्चों को पनीर से मिलता है। इसीलिए पनीर बच्चों के लिए बहुत ज़्यादा अच्छी मानी जाती है। बट कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जिन्हें शायद पनीर सूट नहीं करता है या उन्हें पनीर से एलर्जी भी होती है, तो उन बच्चों को पनीर खाने से ब्लोटिंग की, गैस की या फिर स्टमक एक की प्रॉब्लम भी हो सकती है। तो अगर आप अपने वन ईयर प्लस बच्चे को पनीर दे रहे हैं, ध्यान रखें कि बच्चे को एक बार थोड़ा सा पनीर खिलाकर देखें कि वो बच्चे को सूट कर रहा है या नहीं। अगर बच्चा विद इन टू और थ्री डेज़ उस पनीर से कोई एलर्जी रिएक्शन शो नहीं कर रहा है या बच्चे की बॉडी में कोई प्रॉब्लम नहीं हो रही है, तो आप बच्चे को पनीर खिला सकते हैं। तो पनीर क्योंकि इतनी ज़्यादा बेनिफिशियल होती है और बहुत यमी यमी टेस्टी टेस्टी होती है, तो बच्चों को ज़रूर पनीर खिलाइए, स्पेशली जब बच्चा वन ईयर कंप्लीट है। मैं भी अंश को पनीर खिलाती हूँ और ये जो रेसिपी है ये अंश की फेवरेट है, paneer bhurji recipe. And I am damn sure अगर आप बच्चे के लिए ये paneer bhurji recipe घर पर ट्राई करेंगे तो आपके बच्चों को भी बहुत पसंद आएगी। और जिन पेरेंट्स की शिकायत रहती है कि हमारे बच्चे खाना नहीं खाते या खाना कम खाते हैं या खाने से दूर भागते हैं, तो अगर वो बच्चे को ये रेसिपी खिलाएंगे तो उनके बच्चों को भी ये रेसिपी खाने के बाद खाने की जो भूख है, खाने की जो इच्छा है या खाने की जो उनका मन है वो थोड़ा सा डाइवर्ट हो जाएगा और वो ये खाने लगेंगे बहुत शौक़ के साथ। तो आप भी ट्राई कीजिए ये रेसिपी घर पर। और अगर आपका बच्चा भी, आप बच्चे को अनियन वगैरह नहीं देते तो आप स्किप कर सकते हैं बच्चे को अनियन देना। मैंने इसमें अनियन का भी यूज़ किया है। आप बच्चे को अनियन ना दें क्योंकि अंश अभी अनियन खा लेता है तो मैं उसे अनियन देती हूँ। ये paneer bhurji की रेसिपी सेम रहेगी, बट अगर आप इसमें कुछ और वेजीज ऐड करना या इसमें से कुछ माइनस करना चाहते हैं तो इट्स टोटली योर चॉइस. तो चलिए बनाते हैं अपनी paneer bhurji.
सबसे पहले हम पनीर को ग्रेट कर लेंगे। ये 250 ग्राम पनीर है ग्रेट किया हुआ। फिर हम अपना वेसल रेडी करेंगे। वेसल में हम गैस का फ्लेम ऑन करके ऑयल डालेंगे एज़ पर रिक्वायरमेंट।
ऑयल जब थोड़ा सा गर्म हो जाएगा तो हम उसमें चॉप किया हुआ अनियन डालेंगे। अनियन मीडियम साइज़ में चॉप करना है हमें और इसकी क्वांटिटी एक, ये दो मीडियम साइज़ के अनियन हैं। अनियन डालने के बाद उसे ऑयल में अच्छे से स्टर कर लेंगे टिल देन वो वाइट ना हो जाए, और इसमें हम गैस का जो फ्लेम है वो मीडियम ही रखेंगे। बेसिकली आप जैसे अपनी नॉर्मल सब्जी के लिए अनियन पकाते हैं वैसे ही पकाना है। यहाँ अंश आराम से सो रहा है, उसे नहीं पता कि क्या हो रहा है, पर उसके लिए yummy yummy tasty tasty paneer bhurji बन रही है मॉर्निंग ब्रेकफास्ट में। अब जब अनियन हमारा अच्छे से बन पक गया है, वाइट हो गया है, तो हम उसमें टमाटो डालेंगे। ये एक छोटा टमाटो है चॉप किया हुआ, इसे भी हमें थोड़ा बारीक चॉप करना है और अच्छे से हम इसे स्टेयर कर लेंगे अनियन में। और इस पूरे प्रोसेस में हमें गैस का फ्लेम मीडियम से लो ही रखना है। अब इसमें हम अपने इंग्रेडिएंट्स डालेंगे, जिसमें धनिया, हल्दी, लाल मिर्च अगर आप डालते हैं अपने बच्चे के लिए तो, और सॉल्ट डालेंगे। देन उसे अगेन एक अच्छा सा मिक्स दे देंगे और उसके बाद इसे थोड़ा सा पकने के लिए छोड़ देंगे। अब ये क्योंकि ऑयल छोड़ने लगा है तो हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा बटर। बटर बहुत अच्छा टेस्ट देता है इस भुर्जी को, तो आपकी चॉइस है, आप डाल सकते हैं। जब अच्छे से पक गया है टमाटो तो हम उसमें डालेंगे ग्रेट किया हुआ अपना paneer और अगेन उसे एक अच्छा सा मिक्स दे देंगे। और अब हमें हार्डली वन एंड टू मिनट्स ही पकाना है इसे और हमारी ये भुर्जी एकदम रेडी है। ये पक चुकी है, तो अब इसे गार्निशिंग के लिए हम इसमें कोरिएंडर लीव्स डाल देंगे, ये ऑप्शनल है बिल्कुल। बस ये आपकी yummy yummy tasty tasty paneer bhurji ready है। इसे एक लास्ट मिक्स दे दीजिए और आप ये ज़रूर ट्राई कीजिए।
होपफुली आपने ये जो paneer bhurji recipe अभी देखी है आप लोगों को अच्छी और डिलीशियस लगी होगी। तो बच्चों के लिए ट्राई कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलिए। आप सब पेरेंट्स के सपोर्ट की बहुत ज़रूरत है मेरे चैनल को और ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव और और ज़्यादा आगे बढ़ाने के लिए, तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। Thank you.